हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं चंपक आप सभी का स्वागत करता हूं हमारी आज की वीडियो में। दोस्तों, गर्मी का सीज़न आ चुका है और अब ऐसे लोग जो मौसम बिजनेस करते हैं वे गर्मी के सीज़न में कोई नया बिजनेस शुरू करने के बारे में सोच रहे होंगे। अगर आप भी कोई गर्मी का सीज़न में कोई बिजनेस ओपन करने के बारे में सोच रहे हैं तो हमारे पास आपके लिए भी बहुत ही ज़बरदस्त समर बिजनेस आइडिया है, जिसके माध्यम से आप महीने के लाखों रुपए आसानी से कमा सकते हैं। गर्मी के समय में जूस एक ऐसी चीज़ है जिसकी डिमांड बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि जूस गर्मी के मौसम में एनर्जी देने का कार्य करता है और ऐसा बिजनेस जो गर्मी के सीज़न में बहुत ज़्यादा मुनाफा देता है वो है गन्ने के जूस का बिजनेस। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी गर्मी के सीज़न में कम निवेश पर एक अच्छा चलता फिरता बिजनेस शुरू करने की सोच रहे हैं तो गन्ने के जूस का business, sugar cane business idea आपके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं गन्ने जूस का बिजनेस क्यों करें। आप गर्मियों में गन्ने का रस तो ज़रूर पीते होंगे और जानते होंगे कि गर्मी में गन्ना रस पीने से कितनी राहत मिलती है। इसलिए ज़्यादातर लोगों को गर्मियों में गन्ने का जूस पीना ही ज़्यादा पसंद होता है और अन्य जूस के मुकाबले गन्ने के जूस में ज़्यादा कमाई होती है। इसलिए यह बिजनेस बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अगर आप जानना चाहते हैं कि इस बिजनेस को शुरू करने के लिए कितना निवेश लगेगा और किन चीज़ों की ज़रूरत होगी तो हमारे साथ आगे बने रहिए। गन्ने के जूस का बिजनेस कैसे शुरू करें? गन्ने गर्मियों में गन्ने के जूस की मांग सबसे ज़्यादा होती है, तो ऐसे में आप इस बिजनेस को ओपन करने के बारे में सबसे पहले आपको यह बिजनेस शुरू करने के लिए गन्ने का रस निकालने वाली मशीन की आवश्यकता होगी। इसके अलावा आप छोटी सी जगह पर भी इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। चाहे तो आप स्टॉल लगा सकते हैं और अगर आपके पास थोड़ी बड़ी जगह है तो आप एक जूस सेंटर भी खोल सकते हैं। लेकिन इस बिजनेस को अच्छे से संचालित करने के लिए आपको एक ऐसी जगह का चुनाव करना आना चाहिए। आप ऐसी जगह पर अपनी स्टॉल लगा सकते हैं जहां लोगों का आना जाना ज़्यादा हो। इसके अलावा बात करें इस बिजनेस को खोलने के लिए लगने वाली चीज़ों की, तो आपको मशीन के अलावा गिलास, गन्ने का स्टॉक आदि पर खर्चा करना होगा।
दोस्तों, इस बिजनेस को शुरू करते समय आपको आसपास की सफाई का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अक्सर लोग गन्ने की रेहड़ी के आसपास हमेशा गंदगी फैला देते हैं, जिसकी वजह से कस्टमर स्टॉल पर आना नहीं चाहते। इसके अलावा अच्छा मुनाफा कमाने के लिए आपको जूस की क्वालिटी के साथ कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। गन्ने के जूस के बिजनेस में कितनी लागत लगेगी, अगर आप इस बिज़नेस को लगने वाली लागत के बारे में सोच रहे हैं तो हम आपको बता दें कि गन्ने के जूस के बिज़नेस में आपको ज़्यादा निवेश करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप यह बिज़नेस दुकान में शुरू करना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा पचास हज़ार से साठ हज़ार तक का इन्वेस्ट करना होगा। वहीं अगर आप रेडी या स्टॉल लगाकर यह बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं तो इसमें लागत और भी कम आ सकती है। मात्र तीस हज़ार रुपये से चालीस हज़ार रुपये में आपका यह बिज़नेस शुरू हो जाएगा। दोस्तों, बात करें गन्ना जूस के बिज़नेस में प्रॉफिट के विषय में। अगर बात करें गन्ने जूस के बिज़नेस में होने वाले प्रॉफिट की तो बहुत ही कम निवेश में आप बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप प्रतिदिन कितने गिलास जूस सेल कर लेते हैं। आज के समय में एक गिलास जूस की कीमत बीस रुपये से चालीस रुपये तक तो होती है। अगर ऐसे में आप प्रतिदिन सौ गिलास के जूस सेल कर लेंगे तो इस बिज़नेस से आप रोज दो हज़ार से चार हज़ार रुपये आराम से कमा सकते हैं। इस प्रकार आप गन्ने के जूस बेचकर महीने के लाखों रुपए भी कमा सकते हैं।
दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी आज की जानकारी? हमें कमेंट में आपके सवाल ज़रूर बताएँ, आपके विचार ज़रूर बताएँ और जुड़े रहें हमारे YouTube channel MSME promotion council India से। अन्य किसी भी जानकारी, लोन जानकारी के लिए आप हमें हमारे हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक चार चार सात छः सात चार आठ आठ पर संपर्क कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं आपसे हमारी अन्य आने वाली वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।